नमस्कार बारमित्रो दोरन चार विशाई हिंदी जेमाजा आपरे पुन्डरा वतन बेजोईशू चलो देख़े हैं पुन्डरा वतन डो प्रशन नम्बर एक हाटी के बारे में चार पाच वाक्य लिखे हमें हाटी के बारे में चार पाच वाक्य लिखनेगे है आप लोगों को हाटी के बारे में पटाई होगा आगे हमने डमडम आटा हाटी डमबक डमबक आटा हाटी गिट जोई बराबर एक गिटने अधारे पन तमया हाटी विशे चार पाच वाक्य लखी सको छोब तो चालो हाठी सबसे बड़ा और टाकटवर जानवर है वह जंगल में रहता है हाठी का रंग काला होटा है इसके पाव खम्बे जैसे मोटे और मजबूत होटे है इसके कान सूप जैसे बड़े होटे है इसके कान शूप जैसे बड़े होटे है इसकी आखे बहुत छोटी होटी है उसे एक लंबी सुन्द होटी है हाथी के दो लंबे डाट होटे है हाथी सवारी और सामान ढोने के काम आटा है हाथी समझदार जानवर है रव आरीते तमारे 4-5 वाक्तिय लखवान आजे तमें तमारी इरिते पन लखी शको छो चलो आगन जोई आपरे प्राश्न नमबर डो समानाटी सबदों के जोडे बनाए ए औ और बो दो विबाग दिये गए है अ और बाब अ विभाग में दिये गए शब्द के समानाटी सब्द बाव विभाग में दिये गए है प्रवाई चे समानाटी सब्द आवे एनो तमारे क्रम लखवानो अथो तमारे एनी सामे एनो जवाब लखवानो छे बड़ाबर तो नमबर एक पानी तो पानी नो जवब सुआउसे पानी नो जवब आउसे जल तो पानी के सामने लिखो जल नमबर डो आस्मान आस्मान नो जवब सुआउसे आकास तो आस्मान के सामने लिखो आकास नमबर तीन धर्ती धर्ती नो जवब सुआउसे धरा तो धर्ती के सामने लिखो धरा सीपाई सीपाई नो जवब सुआउसे सैनिक तो सीपाई के सामने लिखो सैनिक चलो प्रास्ण नम्बर डो ब विरोधी सब्द ढून कर उसका वाक्या में प्रयोग की जिये पहिया आपरे विरोधी सब्द लख्वानों छे और ए बढ़ने विरोधी जे आपरे सब्द लख्यों छे जे अनो विरोधी लख्यों छे एपन और जे सब्द आपेलों छे एपन प्राबर ये बन्य सब्द नो उप्यों करें आपरे एक एक वाक्या लख्मानू छे प्याले आपरे विरोधी सब्द लख्माना छे तो नमबर एक नीचा नीचा नू विरोधी सुस हसे उचा तो चला आवरे वाक्या लखिये बूरा काम करने वाले को नीचा देखना पड़ता है वीजु वाक्या अच्छा काम करने वाला उचा देख सकता है नमबर दो छोड़ना छोड़ना नू विरोधी ससे पकरना तो चलो आके लखिए हमे बूरी आड़ा छोड़नी चाहिए विजु आके लखिए अच्छी आड़ा पकणनी चाहिए नमबर त्रण आसमान आसमान आसमाननु विरोधी धरती चलो आके लखिशू पटंक उड़कर आसमानको छुटी है बिजु आख्ये लखिशु पटंग तूटकर धर्ती को छुटी है नमबर च्यार जाना जानानों विरोधी दसे आना चलो आख्ये लखिशु छोटा बच्चा भी साथ में आना चाटा है चलो आगे प्राशन नमबर तीन नीचे दिये उदाहरन के अनुशार लिखे नीचे दिये गए उदाहरन के अनुशार लिखे उदाहरन दिया गया है यह लड़का है आवे एनु लिंग परिवर्तन करीने वाक्या लखिलू छे यह लड़की है चलो आवे जोईए नमबर एक वहर आजा है तो आपरे लिंग परिवर्थन करीने लखिशू वाक्य वहरानी है नमबर डो यह सिक्षिका है तो आपरे लिंग परिवर्थन करीने लखिशू यह सिक्षक है नमबर टीन वहलेखक है तो आपरे लिंग परिवर्थन करीने लखिशू वहलेखिका है वह लेखी का है प्रस्त नंबर 4 उदाहरन के अनुशार वाक्य प्रयोग किजिए उदाहरन दिया गया है यह टिटली है यह टिटली है अहीं आपने बहु वचन मा फिरवीने वाक्य बना अनुचे अने लखवानुचे चलो नंबर 1 वह मचली है वाक्या उसे वे मचलीया है नंबर 2 यह लड़की है आपने वाक्य लखवी शू ए लड़कीया है नंबर 3 यह बिल्ली है वह वचन मा फिरवीने वाक्य लखवी शू ए बिल्लीया है नंबर 4 वह गोडा है तो बहुँ अचर्मा फेरीन वाक्य लखे शुवे गोडे है चलो अब आगे देखते है सही विकल पसंग करके वाक्य लिखे सही विकल पसंग करकर वाक्य लिखे चलो नमबर एक खाली गया टिटलिया है यह के ए तो जब स्वाव से ए यह टिटलिया है नमबर डो खाली गया तुमारा फूल है काउसमा पेला चे वह वे तो सुजवाव से वह वह तुमारा फूल है नमबर टीन खाली गया किसान हूँ मे के मे तो दबल मात्रावारों मेया उसे मे किसान हूँ नमबर चार यह पार्ट साला है खाली ग्यार कई चात्र पड़ते है काउस मा आपे लाचे इन में इस में तो कौन सा आएगा इस में तो यह पार्ट साला है इस में कई चात्र पड़ते है यह पार्ट साला है इस में कई चात्र पड़ते है नमबर पांच किसान खाली गया करता है काउस मा पेलाचे कौन क्या तो किसान क्या करता है नमब 6 खाली गया लड़के ने मुझे लड़ु डिया तो काउस मा पेलाचे वह उष तो उच लड़के ने मुझे लड़ु डिया पिराबर अहिया आपरो अभ्यास्क्रमपन पूर्ण ठाई छे दित्ते सत्रनों आजे आपरे जेटलू पन जान्यू शमज्यू ए बदू तमारे वेवस्ती दरिते चोपरीनी अंदर नौटबुक मा अने श्वाद्याई पोठी मा लख्मानू रईशे आभार